नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ मनीषा। Gudiya Nhi sherni banao use, जैसे मेरे माता पिता ने मुझे बनाया। सोशल मीडिया की एक ज़बरदस्त सच्ची कहानी जो लोगों को बहुत पसंद आई है, हम आपके लिए पेश कर रहे हैं Radio Hindustan पर। Gudiya Nahi sherni banao use, जैसे मेरे माता पिता ने मुझे बनाया। बात उन दिनों की है जब बिहार में जंगल राज हुआ करता था। शाम ढलते ही लोग घरों में दुबक जाते थे। हालाँकि दिन दहाड़े भी बहुत कुछ घटित हो जाया करता था और किसी की जुबान तक नहीं हिलती थी। बस की पंक्ति से किसी भी बच्चे को खींचकर अगवा कर लेना और मुंह मांगी रकम न मिलने पर उसकी लाश को वापस भेज समाज को भय की चादर में समेटे रखना आम बात थी। महिलाओं, चाहे वो बूढ़ी हो, युवती हो या फिर टीनेजर हो, बाला हो, को कब कौन कहाँ उठाकर ले जाएगा और फिर क्या हाल होगा उसका, कहना मुश्किल था। ऐसी ही एक सांझ जो मुझे बार बार झकझोरती है और कहती है कि सारी महिलाएं मेरी तरह शेरनी क्यों नहीं हैं। हाँ, तो सांझ ढलने वाली थी, सभी ने घरों की बत्तियां जला दी थी। गर्मी का मौसम था, कुछ बच्चे आंगन में खेल रहे थे, उनमें मेरी भी दो शेरनियां शामिल थी। मैं कमरे में कुछ बच्चों को पढ़ा रही थी। इसी बीच मेरी चार वर्षीय शेरनी दौड़ते हुए मेरे पास आई और बोली, आप कहती हो ना कुछ भी गलत देखो तो तुरंत अपने बड़ों को बताओ। एक मुच्छड़ वाला आदमी गेट के पास खड़ा होकर बदतमीजी कर रहा है। मैंने उसे चुपचाप जाकर उसी तरह खेलते रहने की हिदायत दी ताकि उस सिरफिरे को यह एहसास ना होने पाए कि उसने किसी से कुछ कहा है। इसी बीच मैं अपनी बेंत, जो कि सदा ही मेरे पास रहा करती थी, एक हाथ में लिए उसे पीठ के पीछे छिपाए मंद मंद मुस्कान बिखेरते हुए गेट पर पहुंची और प्यार भरे अंदाज में उससे पूछने लगी, क्या बात है, किसी को ढूंढ रहे हो क्या? सुंदर जवान युवती को इस अंदाज में देख वह भेड़िया और भी मदहोश हो गया। अब तो मैं धीरे से गेट खोल दी और एक हाथ से उस छह फुटे मुच्छड़ को पकड़कर दूसरे हाथ से ले दनादन बेंत बरसाने लगी। वह शायद इस अप्रत्याशित हमले के लिए तैयार नहीं था। घबराहट में बोलने लगा, मैं तो अपना मकान ढूंढने आया था, आप मुझे क्यों मार रही हैं? इसी बीच अगल बगल बालकनी में बैठे लोगों ने अपनी अपनी लाइटें बुझा दी और घरों के अंदर दुबक गए। मैंने तो जी भर उसकी धुनाई तब तक की जब तक वह हाथ छुड़ाकर भागने में कामयाब नहीं हुआ। कुछ दूर तक उसके पीछे भी दौड़ी जब तक वह आंखों से ओझल ना हुआ।
अब और मज़ेदार बात सुनिए, जब मामला शांत हो गया तब उन लोगों ने जो बत्तियाँ बुझाकर अंदर घुस गए थे, मेरी खबर लेने के लिए आ गए सारे। ये क्या कर दिया आपने? अपने आप तो मरोगी ही, हमारे लिए भी संकट पैदा कर दिया आपने तो। आपकी तो दो दो बेटियाँ हैं, डर नाम की कोई चीज है कि नहीं है? आकाशवाणी से न्यूज़ पढ़कर रात को आती है, कुछ हो गया तो हम लोग भी साथ में फंसेंगे। और भी न जाने कितनी डरावनी बातें। मैंने हँसते हुए ने जवाब दिया, आप सब तो बत्तियाँ बुझाकर अंदर घुस गए थे ना, आपने तो कुछ देखा ही नहीं। रही मेरी बात तो मैं गलत देखकर हर पल अपनी आत्मा को मारने से अच्छा एक ही बार मरना अधिक पसंद करूँगी। और हाँ, रही मेरी बेटियों की बात तो उन्हें कभी कोई छूना तो दूर, उन पर बुरी नज़र भी नहीं डाल सकता। आप केवल अपनी चिंता करिए, अपनी, यही काफ़ी है। आत्मविश्वास इंसान का सबसे बड़ा संबल होता है। आकाशवाणी में जब मेरी शाम की न्यूज़ हुआ करती थी तब मेरे सहयोगी पूछा करते थे, आपको लेने भट्ट साहब आ रहे होंगे। हालाँकि उनकी इस तरह की चिंता लाजमी थी, क्योंकि बिहार की स्थिति ही वैसी थी कि कोई भी महिला शाम के बाद अकेले निकलने की हिम्मत कर ही नहीं सकती थी। मैं उन्हें यही जवाब देती थी, मैं स्वयं ही इतनी सक्षम हूँ, तभी तो निकली हूँ। शुरू शुरू में मेरे सहयोगियों को विश्वास ही नहीं होता था कि मैं सही में अकेले ही जाने की हिम्मत कर रही हूँ, क्योंकि बाकी सभी महिला कर्मी अपने पिता, भाई या पति के आने के बाद ही परिसर से बाहर निकलती थी। कई बार तो विधानसभा सत्र के दौरान अधिक देर हो जाया करती थी। ऑफिस की गाड़ी का इंतज़ार करने का मतलब होता था दो घंटे और व्यर्थ में बर्बाद करना, और मुझसे जैसी शेरनी अकेले ही अपनी मंजिल तय करने निकल पड़ती थी। हाँ, उस भयंकर जंगल राज से निपटने के लिए हर पल सजग और हर तरह के मोर्चे को संभालने के लिए तत्पर। मेरे बैग में हमेशा अपने बचाव में काम आने वाली वस्तुएँ मौजूद रहती थी। वैसे देखने से कभी कोई यह नहीं अंदाज लगा सकता था कि मैं इतनी खतरनाक हो सकती हूँ, लेकिन जल्दी ही लोगों को यह खबर हो गई कि कम से सी दिखने वाली इस युवती का एक हाथ जिसको पड़ जाता है वह दस जन्म तक भुलाए नहीं भूल सकता। मैं रात के सन्नाटे पटना की वीरान सड़कों पर इतने आत्मविश्वास के साथ चला करती थी कि जो भी वाहन पास से गुजरता एक बार अवश्य अपनी चाल धीमी करता और फिर ऐसे कि छूमंतर हो जाता जैसे कि कोई शेरनी झपट्टा मारने वाली हो। मुझे मेरा आत्मविश्वास हमेशा इतना सशक्त बनाए रखता जैसे कोई अदृश्य शक्ति मेरे साथ साथ चल रही हो। एक बार की बात है, मैं ऑटो से सफ़र कर रही थी। आगे की सीट पर एक गुंडा सा कोई नौजवान बड़े अंदाज से पान का बीड़ा चबा रहा था। ऑटो की रफ्तार तेज थी। इसी बीच उस नौजवान ने थूक से अपने थूक से सड़क को रंग दिया। बगल से गुजरने वाले यात्री तो रंगे ही, पीछे की सीट पर बैठे हम सभी लोग भी उसके गंदे थूक से रंग गए, लेकिन किसी ने चूं तक नहीं की। भला मुझ जैसी शेरनी जो रास्ते चलते हुए थूकने वालों को भी रुककर समझाने की कोशिश में लगी रहती थी, इस बदतमीजी को कैसे बर्दाश्त कर सकती थी। चलते हुए ऑटो में ही पूरा घुमाकर ऐसे मारा कि पांचों उंगलियों के निशान उसके थोबड़े पर उभर आए। साथ में बैठी महिला और पुरुष थोड़ी देर के लिए घबराहट से सन्नाटे में आ गए, कारण कि उन दिनों पिस्तौल साथ में लेकर चलना इन सिरफिरों के लिए, इन सिरफिरों के लिए ऐसा था जैसे कोई बच्चा झुनझुना साथ में लेकर चलता हो। गुंडा राज जो ठहरा, जिसमें पुलिस भी अपने कब्जे में और सरकार तो अपनी ही है। तिल मिलाकर वह सिरफिरा मेरी तरफ घूमकर पूछा, क्या हुआ? मैंने कहा, यदि तुम्हें समझ नहीं आया तो क्या दूसरे गाल पे भी एक और रसीद कर दूं? मेरी नज़रों से निकलते शोले शायद उसे अंदर तक हिला दिए थे, जो उसे जेब में रखी पिस्तौल को बाहर निकलने की शक्ति से भी वंचित कर गए। निश्चित ही वह जीवन भर इधर उधर न थूकने की कसम खा लिया होगा। तो मित्रों, ये तो थी कहानी जो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुई, बहुत पसंद की गई। और अब जो मैं बात आपसे करती हूँ, आपसे सवाल करती हूँ कि अपना वोट देते समय क्या हमें ये याद नहीं रखना चाहिए कि हम ये वोट किसे दे रहे हैं? क्या हम फिर से, चाहे वो बिहार हो, यूपी हो या देश का कोई सा भी प्रांत हो, प्रदेश हो या देश में केंद्र की सरकार हो या दिल्ली हो, वोट देने से पहले क्या हमें अपने इस पास्ट को याद नहीं करना चाहिए कि बिहार में कैसा जंगल राज चला करता था और कब किसके साथ कैसे भी हो जाता था। सुरक्षा जिसकी आज जोर जोरों शोरों से मांग की जाती है और कभी शाहीन बाग में प्रदर्शन होते हैं तो कभी कहीं और होते हैं, और जो लोग राजनीतिक रोटियां सेकते हुए नजर आते हैं और उस देश की अपने राजनीतिक रोटियों की जो आग में देश को जलाने से गुरेज नहीं करते हैं, तो क्या ये आम जनता का भी फर्ज नहीं है, कर्तव्य नहीं है कि अपनी वोट का जो पूरा सही उपयोग करे और जो वास्तव में एक सशक्त सरकार है जो इन सारे भ्रष्टाचारियों के खिलाफ काम कर रही है, उसे ही हम अपनी ताकत दें और इन गलत करने वालों के खिलाफ आवाज़ उठाएं। तो Gudiya Nahi Sherni Banao Use, और वो शेरनी है, उसके अंदर वो आग है, हर महिला के अंदर, न केवल महिला के अंदर बल्कि हर पुरुष के अंदर भी वो शेर होना चाहिए जो गलत को गलत कह सके और सही को सही कह सके, बजाय अपने स्वार्थ में देश को आहूत करने के, समाज को आहूत करने के। क्यों ना हम एक सच्चाई की मशाल जलाएं और उस मशाल से जो ये भ्रष्टाचार रूपी जो अंधकार है उसको दूर भगाएं। तो करते रहिए काम, सुनते रहिए Radio Hindustan और देश और समाज के प्रति अपने कर्तव्य के लिए हमेशा सजग रहिए।